हाई गाइस तुम लोगों ने कहा और मैं लेकर आगया बेस्ट लैप्टोप अंडर रूपीज फिफ्टी थाउजन की लेटेस तरखती वड़कती वीडियो और चद्धियस वीडियो पड़ते हैं बाट उससे पहले मार्केट आइस जैसे कि तुम लोग चानते हूँ तो यहा नहीं जादा दाट इस फाइन और अगर यह चीज तुम्हें समझ में आ गई है तो सीदा बढ़ते हैं बेस्ट लाप्टॉप अंडर रूपीज फिफ्टी थाउजन की तरह एंट फॉस्ट लाप्टॉप इस प्यूटिफुल लाप्टॉप इन इस प्राइस का डिगरी तो उसके अगर इसन बेड डिस्प्ले इसका बहुत ही आउटस्टैंडिंग है फोटोशॉप बोटोशॉप वालो के लिए ही है ये प्राइन रिली तो इसमें तुम्हें इंटिगरेडिद यूएजडी मिल जाएगा 15.6 च का फुल एच्डी दिस्प्ले है QLED पैनल है 400 nits की ब में मिलते हैं 720p HD camera, built-in speaker, microphone, Wi-Fi 6, Bluetooth 5 and prices 46,600 तो यहां पर ही बनता है Stellar Deal, if you are looking for a beautiful laptop तो यह काफी अच्छी दील है अगर तुम स्टोईज पर कंपरमाइज करते हो तो पाकी I know बहुत सारे लोग है जो कंपरमाइज नहीं करेंगे जिनको 512 चाहिए और मैं होता मैं खुद भी दूसर लेता है, but if you are into looks और portability और तो यह ले सकते हो वरना इस पर आजो तो यह है तुम्हारा Redmi Book Pro और spoiler alert यह मैं recommend नहीं कर रहा हूँ यह तुम्हें सिखाने के लिए कि क्या नहीं लेना है तो guys यहां पर तुम्हें आई 511 जन मिल जाएगा, RGB की RAM है, Iris XCear graphics है, अब मजी की ब बिन बिन लापकाप है, और 50,000 के अंदर i5 11 जन कोई भी ब्रैंड नहीं देता है तुम्हें तो यहां पर तो मतलब बहुत ही बड़ा डील है, तो देखो 15.6 एंच का full HD display मिलेगा, gain, 1.6 kg का weight है, 10 गंटी की bet life, 720p का HD camera, 3.5 mm body jack, SD card reader, and Windows 10 home, MS office, price इसका 50,000 से करके 45,000 का हो ग कुछ इसनों कुछ इशू थे, but this is the perfect laptop average logo के लिए, it's by HP 250 G8, तो देखो यहां थे तुम्हारा i3 11 जन के साथ, again, same 2 core charge rate, RGB की RAM है, 512 GB की SSD है, 15.6 एंच का HD display, not full HD, 5 गंटी की bet life, 90% in 90 minutes, again, एक बड़ा बात है, 720p का HD camera है, and price इसका 45,000, 45,000 पिलकुल बहुत ही बड़ा डील है, पट इसका एक और alternative भी है, again, by HP, जिसको मैं prefer करूँगा इसके उपर, क्योंकि कुछ चीज उसमें better है, तो देखो यह तुम्हारा i3 11 जन के साथ आता है, same processor, RGB की RAM है, जिसको तुम्हारा i3 11 जन के साथ आता है, same processor, RGB की RAM है, जिसको तुम्हारा 16 GB तक, 512 GB की NVMe SSD है, 14 इंच का full HD display है, 45% NTSC के साथ, Windows 10 Home, MS Office, Alexa built-in का support, वही बाकी से बिसारे ports, जो अर्मूस सबको मिले थे, and prices का 48,000 होता था, but फिलाल यह तुम्हें 46,600 तक का मिल जाएगा, और बहुत अच्छा डील है, अब बहुत लोग के दिमाग में सवाल आएंगे, रिशब भाई, पुराने वार जाज दिया, तो obviously कुछ कुछ चीज है डिफरेंट है, but overall यह काफी complete package है, ठीक है, तो इसको मतलब, literally recommend करता हूँ मैं, बाकी मेरे उन भाईयों के लिए, who are looking for a 2-in-1 laptop, guys, इसको ले सकते हो, यह काफी अच्छा laptop है, यह है Asus MacBook Flip 14 जो किया था, i3 tangent के साथ, and इससे बहुत कोई बोलो कि भाई 11 जन से नीचे नहीं लेना था, but क्योंकि यह twin laptop है, kindly adjust, यहाँ पे तुम्हें 8GB की RAM मिलेगी, तो 4GB की onboard है, और 4GB निकाल के लगा सकती हो, तो total 12GB तक upgradable है, 256GB की NVMe SSD है, 14-inch का full HD display है, 45% NTSC के साथ, MS Office मिल जाएगा, Windows 10 Home है, metallic lid मिलेगा तुम्हें इसका उपर व 5 है, and price is 46,000 है, so if you can compromise on processor, then guys, काफी अच्छा laptop है, इसको consider कर सकते हो, only those जो की एक 2-in-1 laptop ढूंड रहे थे, बाकी लोग इसको भूल जाओ, ऐसे सोचों मने laptop बता या नहीं, ठीक है, तो जो लोग भूल गए, भाई, यह वरा laptop लो, this is my favorite laptop in this entire list, this is Lenovo IdeaPad Slim 3, यह काफी अच्छा laptop है, यह आता है तो हमारा i3 11 Gen के साथ, again, same processor है, 8GB की RAM मिलेगी, जो की upgradable है, 12GB तक, 512GB की SSD है, 14-inch का Full HD display, IPS panel मिल जाएगा, 45% NTSC है, and weight भी इसका 1.4GB का weight है, जो की आफी हलकी end है, fingerprint reader है, backlit keyboard है, and bed life इसकी up to 6 घंटे की है, but अच्छी बात है की rapid charge में रहे है, यानि की 80% in just 1 hour 720p का camera है, with privacy shutter, जो की बहुत important चीज है, वही बाकी समसार report जो अलमोस सब में मिले है, and Windows 10 Home मिल रही है, upgradability guarantee है, Windows 11 आएगी, MS Office है इसमे, and prices का 49,850, and अगर तुम उन लोगों में से हो, जो की एक पिलकुल latest laptop देख रहे हैं, सारे features, Wi-Fi 6, Bluetooth 5, अच्छा build, अच्छा locks, तो guys, this is that complete package, थोड़ा सा महंगी साइड, 50,000 के आसपास हम आचुके है, but overall देखा जाए, तो मेरा है काफी फेवरेट लाप्टाप है, considering ये कितने का मिल रहा है, but मजी की बात ये है, guys, इसका price drop हो चुका है, और ये तुमको, अब मिलेगा, सिर्फ 45,000 मे, and उस price point पे काफी अच्छे specs ह है, if you are in that budget, तो guys, इसको बिल्को कॉंसिडर कर सकते हो, पिछले दो महीने से मना कर रहा था, बट अब देखो price drop हो है, तो मुझे या बताना पड़ रहा है, तो इसको भूलना मन, बाकि इससे पहले मैं आगे बढ़ू, एक और laptop बे इसके काफी questions आते है, which is HP 14S, तो primarily इसका question इसलिए आता है भाई, Ryzen 5 3500U वाला प्रोसेसर, लूप के नई लूप, guys, मतलो, genuinely, पुराना प्रोसेसर है, दो जनरेशन पुरानी हो चुके है, I'll say go with i3 11 जन, या फिर Ryzen 5 5500U, उसके इलाबा लेने का मतलब बनता नहीं है, भूल जाओ, बाकि इस price category पे एक और laptop है, जो कि क SSD है, 15.6 का Full HD display है, Windows 10 Home है, MS Office भी मिल जाएगा, इसमें में Alexa built-in का support है, AMD Radeon का graphics और प्रैसेस का 49,790 बट, ये महेंगा होकर आगया है, तुमारा 55,000 का और वहाँ पे थोड़ी से expensive डूल जाती है, वरना पिछली अमीने मैं इसको recommend कर रहाँ, अब अच्छी बात है, ये इस दिस्पले का डिफरेंट है, वर 15 इंच ता 14 इंच ये तुमारा फिलाल 53 900 का आ रहा है, जो की काफी ओकी ओकी डील है, बट यार यहां पर मैं बोलोंगा, या ता तुम आई 3 11 जिन वाले ले लेनोग आपट शिम 3 काफी अच्छा लैप ता और अगर तुम रईजन 5 पे पूछे थे कि बेस्ट लापटोप 50 में, तुम्हें क्या है डाउट्स है, तो अब सीधा उनको लेते हैं, गाइस, skip मत करना क्योंकि हो सकता है, तुम्हारे भी सेम क्वेश्चन हो, तो गाइस, मार्टी सेन ने बोलाई कि 50K से नीचे के लापटोप में ग्राफिंग और अगर वो लापटोप तुम्हेरी सिस्टम रिक्वार्में पूरी करते हैं, तो गरवानन बोल रहे हैं, प्लीज मेक, I want to buy a new laptop, around 45K, तो गाइस, यहाँ पे तुम्हारा बेस्ट है, Lenovo IdeaPad Slim 3, मैंने अल्रेडी वीडियो में कवर कर चुके हैं, उसको बिल्कुल खरीच सकत मैं एक और वीडियो बना ले वालो, best laptop अंडर 45,000, तो तुम्हारा 40-45 तक का अगर budget है, तो गाइस, उसको consider कर सकते हो, वहाँ पे एक dedicated list पूरी में फिर से निकालूँगा, तो अरितिक राज बोल रहे हैं, कोई gaming laptop 60,000 में जो की battery backup भी अच्छा दे, गाइस, ऐसा होता ही नह SD में 50,000 से कम में आता है क्या, जैनुरली बताओ, तो मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है, depending upon कब सेल है और कब सेल नहीं है, बट आइडिली 50,000 तक कब लिचले 2000 और और बढ़ा, Ryzen 5 लो, जो कि तुमारा i5 10 जन से बेटर, 500 बारा जीबी तो मिलेगा ही मिलेगा उसमें, तो यह जो बाइड पिर है प्योष गुपता कमेंट, है फिफिटीनेस में डीसें गेमिंग चल सकती है क्या, यहर गेमिंग लाप टॉप वो नहीं है, तो गेमिंग एक्सपेट मत करो, हाँ गेमिंग के लिए बेस्ट होता है रिक डेडिगरेट ग्राफिक काड तो में मिल चाहे दो जी भी गई हो, that is why इन लाप टॉप पे गेमिंग कर सकती हो, लो लेवल की, बट ट्रिपल ए टाइल कोई सा भी नी चलेगा, और गेमिंग के लिए मत लो यार लेना है तो फिर वही ले लो गेमिंग वालाई, तो I hope इससे तुम कुछ हेल्प मिली हो और हेल्प ली वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब मिलते हैं इसी तरह दब तक के लिए, बबाई!